हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha Halt 247 में। जैसा कि आप जानते हैं, हम यहां पर JSSC CGL को टारगेट करते हुए इसके पेपर 2 में खोरठा का 100% सिलेबस को यहां पर कवर कर रहे हैं। सा-, जो भी खोरठा के सेक्शंस दिए गए हैं सिलेबस में, सबको एक एक करके वन बाय वन पहले हम लोग इसको कवर कर रहे हैं। बहुत अच्छे तरीके से कवर कर रहे हैं, शानदार तरीके से कवर कर रहे हैं, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, चाहे वह गद्य संग्रह हो, पद्य संग्रह हो या फिर नाटक हो और साहित्य की अन्य विधाएं। तो मैंने आपको 45 डेज का एक शेड्यूल दिया है, जिसमें कि मैंने आपको बताया कि कितने दिनों में सब कुछ हम लोग कवर कर लेंगे और उसके बाद इसके एमसीक्यू को लगाएंगे, फुल लेंथ टेस्ट लाइव लेंगे। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा। आज हम लोग खोरठा काठे पइदेक खंडी का पार्ट 4 करेंगे और इसमें जितनी भी कविताएं बची हुई हैं सबको यहां पर कवर कर लेंगे आज। इससे पहले हम लोगों ने 14 कविताओं को कवर किया है। अगर आपने उस, उन कविताओं को नहीं देखा है तो जाइए, इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है चैनल के प्लेलिस्ट में, और वहां से जाकर के आप पहले उन 14 कविताओं को देखिए और उसके बाद जो है टोटल इसमें 19 कविताएं हैं ए के झाजी के द्वारा लिखा गया। तो जो हम लोग इसके एमसीक्यू को जब करेंगे तो वहां पर क्या करेंगे कि इससे रिलेटेड जो कवि जी यानी कि ए के झा जी का हम लोग डिटेल को वहां पर देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जो भी हमारा कविता बचा हुआ है उसको हम लोग देखते हैं। खोरठा काठे पइदेक खंडी, ठीक है, खोरठा पद्य संग्रह है। इसका जो इसके टाइटल का क्या मीनिंग है हम लोगों ने इसको भी अच्छे से देखा, ठीक है। ए के झाजी के द्वारा लिखा गया है, इनके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। इसमें जो है हम लोगों ने अभी तक कहाँ पर कितना कर लिया है, जैसे कि चनफन मानुस से हम लोगों ने स्टार्ट किया था। चनफन मानुस सवागत, लौतन जुगुत भाबत, डहरेक डोआनी, मानुस दा मेड़, राधा ले साध, कविता का कांदना, भारतिक मोहड़ा 1, भारतिक मोहड़ा 2, मीरा चाही गोला नहीं, आजादी, मीरा, मिलेट्स मर्सी तक हम लोगों ने कर लिया है। अब आज जो हम लोग करेंगे सपटल साड़ा, गोटा काका, मोरेक लुइर, जी, जिंदगी नाभान, छुआ सहित डीडी नू, डीडी नुनू, पापा खऊ, ठीक है। और 8 शब्द के लोल करा, ये जो है ना, मतलब ये जो लास्ट में जो दिया गया है वह क्या है, वह जो है जैसे इसमें जो कठिन शब्द दिए गए हैं उसको आ, मतलब सरल शब्दों में बताया गया है। जो ए के झा जी के द्वारा लिखा गया जी-, जो कविता संग्रह है, बहुत ही इसमें कठिन शब्दों का यूज किया गया है, प्रयोग किया गया है, इसीलिए इसको, इस, इसको कैसे जो साधारण शब्दों में, सरल शब्दों में इनके मीनिंग को लास्ट में दिया गया है। अगर आपके पास यह पीडीएफ नहीं है तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके, टेलीग्राम पर हमारे चैनल के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा और वहां पर सारे पीडीएफ्स को हम डालते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं कौन सा, सपटल साड़ा को।
यह जो कविता है इसका शीर्षक सपटल साड़ा है। इस कविता में कवि जी क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं, हम लोग अच्छे से इसको समझेंगे, एक एक बात को समझते हुए अच्छे से चलेंगे। पहले आप इसके बारे में समझिए कि सपटल साड़ा का मतलब क्या होता है। देखिए, सपटल का मतलब होता है जिसको कि दबाया जाए, ठीक है। और साड़ा का मतलब तो अभी तक आप लोग खोरठा इतने दिनों से पढ़ रहे हैं तो जान ही गए होंगे, साड़ा का मतलब क्या होता है, आवाज होता है। जो एक आवाज उठता है उसको दबाया जाता है। तो कहां पर लोग दबे दबे स्वर में कहां से बोलते हैं, कहां पर, वैसे जगहों पर जहां पर लोगों का जो स्वर दबा हुआ होता है वह आवाज नहीं उठा सकते हैं, जहां पर कि वो लोग शोषित किए जाते हैं, जहां पर कि उनका कुछ चलता नहीं है, जहां पर कुछ ऐसे वर्ग के लोग हैं जो उनका शोषण करते हैं, दिन रात शोषण करते हैं और उन्हें अपने पैरों के नीचे रखते हैं और उन्हें बोलने का कोई मौका भी नहीं देते हैं, डरा धमका करके रखते हैं। तो उस प्रकार के लोगों के बारे में इस कविता के माध्यम से कवि ए के झा जी जो है कुछ लिखने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इस पूरे कविता संग्रह में हमने यही देखा है कि दबे कुचले लोगों के आवाज बना जाए। साहित्य कर्म का ही यह काम है कि दबे कुचले शोषित लोगों का कलम जो है, साहित्यकार का कलम उसका आवाज बने। लोगों को वह इस प्रकार से बता रहे हैं कि जो पीछे से समय से बहुत दिनों से जो एक परंपरा चली आ रही है शोषित होने की, ठीक है, लोगों के नीचे दब करके रहने की, और इस प्रकार की जो मानसिकता है उससे निकलो। एक जो परंपरा बना आया है उसको छोड़ो, अपना रास्ता बनाओ, अपनी बुद्धि दिमाग बल से लोगों को जो उस तरह के जिंदगी को जीने के लिए तुम खुशी मानते हो उसे त्यागो। और यहाँ पर एक महिला वर्ग को जो कि वह भी शोषित है मर्दों के द्वारा, मर्द समाज के द्वारा, तो उनको भी यहाँ पर जगाने की कोशिश करी जा रही है। तो यह पूरा कविता संग्रह का यही सार है। इस कविता में क्या है देखते हैं। इनको इसकी रचना करी गई थी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। सपटल साड़ा की रचना कब करी गई थी? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। और दबे सीधे साधे लोगों का के बारे में, यानी कि झारखंड के जो आदिवासी वनवासी लोग हैं उनके बारे में बात हो रहा है। क्या बोलते हैं? भोला भाला भोरल भुइये, झारखंड के बारे में, भोला भाला बोरल भुइये जिंदगी खामर गोड़ा है। मतलब कहता है भोला भाल, भोले भाले सीधे साधे लोगों से भरा हुआ यह जमीन, सीधे साधे लोगों से भरा हुआ यह धरती का यह जो टुकड़ा है, झारखंड आदिवासियों का जो यह जगह है, ठीक है, भोला भाला लोगों का इससे भरा हुआ जो लोग से भरा हुआ जो यह संसार समाज है, इसी में मेरा जन्म जिंदगी हमर गोड़ा है, यानी कि हमारा जिंदगी का यहीं पर क्या हुआ है, जन्म हुआ है, यहीं पर हम बड़े हैं, बड़े हुए हैं, तो यहीं पर मेरा क्या है, बसेरा है। आगे टुंगरी के गोड़ बोनेक शोभा सुपट सुठाव बोनघेरा है। कहता है टुंगरी मतलब पहाड़ होता है, छोटे मोटे पहाड़ टुंगरी होता है, और गोड़ मतलब उसके नीचे, तो पहाड़ों के नीचे जो है जंगलों, बोनेक मतलब जंगल, जंगल से सजा हुआ जंगल, यानी कि प्रकृति से सुसज्जित जो यह भूमि है, यह जो धरती है, यहाँ पर प्रकृति से सुसज्जित, मतलब प्रकृति बहुत ज़्यादा अच्छे से अच्छे अमाउंट में यहाँ प्रकृति की शोभा है, यहाँ बढ़ती है प्रकृति, यहाँ के धरती की शोभा को बढ़ाती है। सुपट सुठाव बोनघेरा है, मतलब कि जंगलों से घिरा हुआ, जंगलों की प्राकृतिक सौंदर्यता से घिरा हुआ, मतलब पहाड़ के नीचे जंगलों से घिरा हुआ, एक प्रकृति की सुंदरता से, सौंदर्य से घिरा हुआ यह जो जमीन है, यह जो जगह है जहाँ पर कि भोले भाले लोग रहा करते हैं, वहीं पर हमारा जन्म हुआ है, जिंदगी हमर गोड़ा है। अब देखिए क्या बोलते हैं। हमर पास धायरेक सभिन, हमर पास मतलब हमारे आसपास के आसपास के जो लोग हैं, सब लोग हैं, सोझा माठा लोक लागत। कहता है सोझा माठा का मतलब सीधे साधे लोग हैं हमारे आसपास के, जो आस पड़ोस में जो रहते हैं लोग, वो सारे के सारे सभिन, सारे के सारे जो हैं सीधे साधे लोग हैं। गरु नियर टकवा नियर, यहाँ पर यह इससे यहाँ पर बताया जा रहा है कि वह इतने सीधे हैं कि उसको कहा जा सकता है कि वह गाय बैल के जैसा सीधे साधे हैं, जो कि किसी के भी हाँकने से हाँक जाते हैं। जैसे आप गाय को बैल को एक छड़ी लेकर के हकाते हैं, जहां लेकर जाना चाहते हैं जाते हैं, उसके नाक में नकेल को कस करके आप उससे काम करवाते हैं, बैल को बैलगाड़ी की पर की तरह क्या करते हैं, उससे काम लेते हैं, उसको शोषित करते हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ पर एक बैल की तरह यहाँ के लोग हैं, सीधे साधे हैं, इसीलिए बैल हैं। तो उस तरीके का वह लोग सीधा है। सोज सैर सरजमीन सरगत, और हमारे आसपास का जो जमीन है, हमारे आसपास का जो पास का जो जमीन है वह क्या है, समतल है, सैर सपाट है, मतलब सोज सैर सरजमीन सरगत, मतलब यहाँ पर यही कहता है। अब देखिए आगे क्या कह रहा है, खोट पाक से चीन्हा नाय जाहत ठकल बोका बनवल। कहता है कि खोट खोट पाक मतलब कि उनके पास कोई छल कल छल कपट कुछ नहीं है, खोट पाक कुछ नहीं है, उनके पास खोट पाट छल कपट का एक इंच मात्र भी नहीं है, कि एक चिन्हा भी नहीं है। चिन्हा का मतलब यह है कि उसके पास एक खोट कपट छल कपट का वह नाम भी, नाम तक भी नहीं जानते हैं, एक इंच भी उसके उसे इसके बारे में पता नहीं है। इसके कारण वह ठके जाते हैं, जिनको कि ठका जाता है और बोका बनाया जाता है, यानी कि बुड़बक मूर्ख बना करके उसे ठका जाता है, क्योंकि उसके मन में कोई छल कपट नहीं है। और दूसरा जो अगला जो लोग है उसको बुड़बक बना करके, उसको मूर्ख बना करके उसको ठकने का काम करते हैं। ओखनिक कपार कुटाहे लीक ले लूती, लीक ले लूती ले हाथी भेल। कहता है कि उनको जो उनको अखनिक मतलब उनको अखनिक मतलब हम हम लोग का जो यह सीधे साधे लोगों के बारे में, दबे कुचले शोषित लोगों के बारे में बात कर रहा है कि वो उनको उन उन लोगों का कपार कूटने वाला, मतलब उन लोगों को शोषित करने वाला, उन लोगों को शोषित करने वाला लोग जो है अभी शोषित करके ठग के क्या हुआ है, लीक ले लूती ले, यानी कि छोटे छोटे मक्खी थे पहले और उससे बड़ा हाथी बन गया है। मतलब यहाँ पर यह है कि पहले उस वह राजा रंक था, अभी वह राजा बन गया है। लोगों को लूट कर, खसोट कर, उनको शोषित करके, उनके कपार को कूटने का मतलब यही है कि उनके सर पर बैठ करके उसको नीचे दबा करके शोषण करके उनका अभी वह लीक से मतलब मक्खी वगैरह छोटा सा एक कीड़ा से हाथी बन चुका है। मतलब बहुत बड़ा यहां पर बात कही जा रही है। अब देखिए क्या कह रहा है।
कहता है कोई केऊ केऊ बोड़ पयो पाइला, मतलब कोई कोई हम लोगों में से, मतलब यहाँ के जो लोग हैं, जो यहाँ के सीधे साधे, यहाँ का जो प्रकृति से घिरा हुआ, प्रकृति से, प्राकृतिक सौंदर्य से आच्छादित जो यह भूमि है, जहाँ के लोग सीधे साधे हैं, यहाँ के कुछ लोग जो है कोई कोई बड़ा पद भी पाया, मतलब बोड़ पयो बड़ा पद भी उन्हें मिला है, बड़ा पोस्ट भी मिला है। कुछ कुछ लोग ठाव ठेनाक हमने के यहाँ, हमारे यहाँ का कोई कोई लोग जो है, थोड़े मोड़े लोग, बहुत ज़्यादा नहीं, कुछ कुछ लोग जो है बड़ा पद भी पाए। लेकिन मेंतुक ताऊ, मेंतुक फिर भी, मतलब लेकिन फिर भी क्या हुआ, मेंतुक ताऊ मतलब फिर भी क्या हुआ, क्या तैसन कटियो जुगुत जिगिस्ता कहाँ भेलक। कहता है कि फिर भी कोई उपाय, जिज्ञासा, चेष्टा कहाँ हुआ कि यहाँ का कुछ डेवलपमेंट हो सके। यहाँ का डेवलपमेंट तो कुछ हमें दिखाई नहीं दे रहा, यहाँ के लोगों का डेवलपमेंट तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, वही बोल रहा है। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं यह कि आगे बोलते हैं कि हामिन समाइन, हामिन समाइन लोक लागी खोर खोर पोड़वल भुएक। कहता है कि हम लोग जैसे लोगों को, हम लोग हम लोग जैसे लोग जो हैं उनको, खोर खोर का मतलब होता है उलट पुलट के, पोड़वल का मतलब जलाना, और यह जो है हम लोगों के जैसे लोगों का उलट पलट करके, ठीक है, जलाया गया है। और कहाँ जलाया गया है, तो शोषण किया गया है हम लोगों का, जिस प्रकार से मन किया उस प्रकार से शोषण करके हम लोगों को जलाया गया है, शोषण की आग में हम लोगों को जलाया गया, दिन रात जलाया गया है। और जिससे पता चलता है जकर से खोरठा नाम एगो, देखो क्या होता है, खोर खोर मतलब उलट पलट के जलाना, और खोरठ खोरठा का मतलब कि एक तरह से जला हुआ, ठीक है, इस तरह का जैसे पता चलता है हम लोग को जिस प्रकार से उलट पलट के शोषण किया गया है, जलाया गया है हम लोगों को, उसी प्रकार से लगता है शायद कि खोरठा जो है, जो हम लोग का एक भाषा है, उसका नाम खोरठा पड़ा है, और शायद हम लोगों की तरह ही खोरठा भी जो है वह भी शोषित भाषा हम लोगों को लगता है, यानी कि खोरठा भाषा का भी शोषण किया गया है हम लोगों की जो एक भाषा है। आगे बोलते हैं कि सोचा हो, मतलब कवि जी सोच रहे हैं, ए के झा जी सोच रहे हैं कि सीख साइख के करब काम चेठा करावे। कहता है, सोचते हैं कि हम लोग, हम जो है कुछ सीख साख करके, यानी कि पढ़ लिख करके कुछ हम पढ़ लिख ले, जो कि क्या करेंगे उसके बाद, तो काम करेंगे लोगों का, जो यहाँ के लोग हैं, जो यहाँ के सीधे साधे भोले भाले लोग हैं, इनको मैं करूंगा काम क्या, होश में लाने का। चेठा का मतलब क्या होता है, होश में लाने का। यह लोग जो बेहोश पड़े हैं, जिसके अंदर की चेतना मर गई है, जिंदा है लेकिन वह केवल क्या है, एक जिंदा लाश की तरह है, उनको मैं जगाने की चेष्टा करूंगा, उनको मैं जागृत करूंगा, मैं अपने कलम के माध्यम से कुछ पढ़ लिख करके इन लोगों में होश, इन लोगों में जान फूंकने का काम करूंगा, इस प्रकार से मैं प्रयास करूंगा। आगे क्या बोलते हैं, सुतल बाप भाई बहन माई, हमारे जो हमारा जो यह भोले भाले लोग हैं, जो हमारे यहाँ के परिवार हैं, जो हमारा जो समाज के लोग हैं, ठीक है, झारखंडी आदिवासी वनवासी सीधे साधे लोग हैं, मतलब यह लोग को यहाँ पर कहा जा रहा है कि यह लोग सोए हुए हैं। सोए किस प्रकार से, नींद से नहीं, मतलब इस प्रकार से सोए हैं कि अपने अधिकार के बारे में इन्हें पता नहीं है, लगातार इनका शोषण किया जा रहा है, लेकिन यह जो है एक निद्रा में सोए हुए हैं। और उन लोगों को क्या करेंगे, सोतल बाप भाई बहिन माई के मेनमेदी ले उठाई, और उन लोग जो सोए हुए हैं एक आलस्य में सोए हुए हैं उन लोगों को मैं उठाऊंगा। मेदमेदी का मतलब एक तरह से जो कि नहीं नींद लग लगते रहता है, एक मतलब जब आप सो के उठते हैं फिर भी आपको लगता है कि नींद लगा हुआ है, तो उस प्रकार के नींद से मैं उन्हें जगाऊंगा। एक जब जब लोग बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं तब जाकर के उसे क्या होता है, कुछ में काम में मन नहीं लगता है, तो वो चुपचाप रहता है, अपने आवाज़ को बोल नहीं सकता है। तो वही उस प्रकार के लोगों को मैं जगाने का प्रयास करूंगा, कुछ पढ़ लिख कर। उठेक डूबेक डहर फरनाई, और उठने डूबने यानी कि उन लोगों का उठना और डूबना, या यहाँ से यह है कि जब खोरठा भाषी आदिवासी झारखंड वासी जो सीधे साधे लोग हैं, इनका उठना यानी कि इनका उत्थान कैसा हो, कैसे होगा, इनका उत्थान कैसे होगा, और इनका जो जो यह कर रहे हैं इसमें पतन है या फिर उत्थान है, इस प्रकार के बातों को मैं इन्हें बताऊंगा। इस यह इसमें क्या लाभ है क्या हानि है, उस प्रकार के डहर के बारे में, उस प्रकार के रास्ते के बारे में मैं इन्हें साफ साफ बताऊंगा और आगे बढ़ने का रास्ता भी दिखाऊंगा। ठीक है, आगू बाटे अगुवाएक मतलब आगे बढ़ने का रास्ता दिखा करके इन्हें आगे बढ़ाऊंगा। आगे क्या बोलते हैं कवि जी, देखते हैं। आगे है कि कोरवा बिरहोरे के मैधे, यानी कि कोरहा, कोरवा बिरहोर जो है यहाँ की जनजातियों को इंगित किया जाता है। झारखंडी आदिवासी जनजातियां जो हैं, कोरवा होते हैं, बिरहोर होते हैं और भी बहुत सारे असुर हैं। तो ये जो जनजातियां हैं, मुंडा हो, तो इन सब के बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है कि कोरवा बिरहोर के मैदे मतलब उन लोगों के बीच से स्कूल जाने वाला आपको कोई शायद ही मिलेगा, स्कूले कोई मिलता हो शायद, मतलब स्कूल में उन लोगों के बीच से आपको शायद ही कोई मिलेगा। ना ऑनलाइन ओखनी केऊ जुगेक आलोय टान के, अरे कोई है जो कि उन लोगों को अपने घर से, उन लोगों को अपने समाज से खींच करके यह जो अभी का समाज है, यह जो अभी का संसार है, जुगेक यानी कि अभी का जो युग है, इसके प्रकाश में, इसके आलो में, मतलब आलो का मतलब क्या होता है, इसके प्रकाश में, इसके छाया में जो है उनको कोई खींच करके वहां से, मतलब वो अंधकार से खींच करके एक प्रकाश के, जो यह युग रूपी प्रकाश जहाँ फैला हुआ है, पढ़ाई लिखाई, टेक्नोलॉजी, साइंस, इन सब में उन लोगों को खींच कर कोई लाने का कोशिश या प्रयास नहीं किए। मैं क्या करूंगा, पढ़ाई सोझा सिरिस्ता धरबैन ओखनिक बांध के, मैं क्या करूंगा, उन लोगों को मैं प्रयास करूंगा कि वो लोग पढ़े लिखे और उन लोगों को पढ़ाई के सीधे साधे रास्ते पर लेकर के मैं उन लोगों को पकड़ूंगा और उन लोग को ला करके यहाँ पर मैं लेकर के आऊंगा। यही प्रयास रहेगा मेरा, ताकि वह लोग क्या करें, डेवलप कर पाए, एक समाज का जो एक पॉजिटिव धारा है उससे जुड़ पाए, जो यह युग का आलो है यानी कि जो यह युग का प्रकाश है उसमें अपने अंधकार रूपी समाज से खींच के खींच के उसे मैं लेकर के आऊंगा और एक मेन स्ट्रीम में उसे मैं लेकर के आऊंगा। तो यही ए के झा जी कह रहे हैं। तो अभी तक क्या बोले कवि जी ने कि उन लोगों को मैं एक मेन स्ट्रीम में, मेन रास्ते में उखनिक बाइन के, मतलब उन लोगों को लेकर के आऊंगा, एक मेन स्ट्रीम में, एक मुख्य धारा में लेकर के आऊंगा। और फिर वो क्या कहते हैं, आर झोरेक चोले झोलेक, झोरेक जो चोले झोलेक मतलब झोरने का मतलब होता है लूटना, खसोटना, ठीक है, उस तरह का झोरेक झोलेक चाय ले जमी फे, फेड़ भुई जबे छुट तक। कहता है कि जब यह जो लूटने खसोटने और जो लूट खसोट शोषण जो यहाँ पर चल रहा है, इस जमी पर जो चल रहा है, जब तक कि यहाँ से मतलब फेड़ जमी से यह जमी पर जो चल रहा है, लूटने खसोटने का जो काम चल रहा है, जो यह चाल चलन चल रहा है यहाँ पर, इसको जब तक कि इस जमी से नहीं हट जाएगा, इस जमी से नहीं मिट जाएगा, जब तक कि मैं नहीं मिटा दूंगा, ठीक है, जब तक मैं नहीं मिटा दूंगा तब तक, तो जब मिटा दूंगा तभी जानब कामेक गाछे डायर डोहरा डगी धरलक। तो जब मैं मिटा दूंगा इस प्रकार के शोषण को, जो शोषण हो रहा है, जिस प्रकार के लूट खसोट का यहाँ पर जो जमावड़ा लगा पड़ा है, जब तक इस जमी से मैं नहीं मिटा देता, और जब मैं मिटा दूंगा तभी मैं जानूंगा कि मैं जो काम कर रहा हूं या जो काम मैं जो या जो काम रूपी मेरा पेड़ है, जो मैंने पेड़ लगाया है, कोई या फलेगा और लोग जो है इस पेड़ का फल कैसे खाएंगे। तो मैं यह करने का कोशिश कर रहा हूं कि यहाँ के लोग जगे, यहाँ के लोग जग करके अपने आप को मेन स्ट्रीम में, समाज के युग के मुख्य धारा में अपने आप को जोड़े, यहाँ के सीधे साधे लोग अपने आप को समझे, शोषण जो इसका किया जा रहा है उसका वह खुलकर विरोध करे। तो जब यह इस प्रकार का काम होगा, काम रूपी पेड़ जो मैंने लगाया है, जब यह सफल होगा, लोग जब समझ जाएंगे, तभी मैं समझूंगा कि इस काम रूपी पेड़ में जो मैंने लगाया है उसमें पत्तियां, फूल, फल लगे हैं, यानी कि हमें फल मिल गया, ऐसा मैं समझूंगा। आगे क्या बोलते हैं, बिरसा डोहरा डगी, सॉरी बिरसा तिलका बिस्नाथ भीकू, मतलब यहाँ के जो आदिवासी समाज के जो ऐसे झारखंडी जो है कुछ जो स्वतंत्रता सेनानी है या फिर कुछ क्रांतिकारियों के यहाँ पर नाम दिए गए हैं कि बिरसा तिलका बिस्नाथ भीकू चांद भैरव कानू सिद्धू, मतलब भैरव, चांद भैरव, सिद्धू कानू, इस सब के बारे में तो जानते होंगे ना, गंगा नारायण सिंह है ना, गया मुंडा, ठीक है, तो इस प्रकार के लोगों के बारे में आप लोग जानते होंगे। यह सेड़ा प्राय देला सबीन, तो कहता है कि जो ये लोग हैं, जो यहाँ के जो आदिवासी के नेता रहे हैं, वह लोग जो अपने मतलब इन लोगों का भी यही आवाज़ है कि तुम लोग अब मतलब वो शोषण के खिलाफ या फिर बुराई के खिलाफ आवाज़ उठाओ, चुपचाप इसको सहो मत। तो यही उनका भी आवाज़ है और यही मेरा भी आवाज़ है। मैं भी तुम लोगों को आ, मैं भी अपने साहित्य के माध्यम से मैं लोगों को, यहाँ के शोषित लोगों को जगाने का प्रयास कर रहा हूँ। और जब मैं जगा दूंगा तभी मैं सोचूंगा कि मैंने जो यह काम रूपी पेड़ लगाया था उसमें मेरा फल उग गया। यह जो कविता है गोटा टाका, गोटा का मतलब फुल है ना, गोटा का मतलब फुल मतलब पूरा, पूरा, और टाका का मतलब पूरा पैसा, मतलब हंड्रेड पैसा, हंड्रेड प्रतिशत इस तरह का है, ठीक है। तो कहता है यह जो कविता है इसमें झारखंड को जब बांटा गया है, झारखंड को तोड़ा गया है, झारखंड को मतलब इस तरह से उसको विभाजित कर दिया गया है ना छोटे छोटे टुकड़ों में। तो पहले यह क्या था, जब यह टुकड़ों में नहीं बटा गया था तो उससे पहले यह क्या था, एक पूरा हंड्रेड प्रतिशत गोटा टाका था, ठीक है। सोलह आना झारखंड था, लेकिन इसे सोलह आने को, इस सोलह आने को टुकड़ों टुकड़ों में बांटकर अलग अलग आने बना करके इसको बांट दिया गया, काट दिया गया। यहाँ के जो समृद्धि, यहाँ का जो प्राकृतिक समृद्धि है, यहाँ का जो खनिज संपदा है, उन सबको देख करके लोग जो है यहाँ से क्या किए, छल कपट करके इसको बांट दिए टुकड़ों टुकड़ों में। देखिए क्या कहता है, एगो हलई गोटा टाका जकर मान सोलह आना, मतलब एक था पूरा का पूरा एक पैसा था, पूरा गोटा टाका था जिसको किस बांटा नहीं गया था, एक अपने आप में पूर्ण था, ठीक है, संपूर्ण था, टोटल था, गोटा हंड्रेड प्रतिशत था, ठीक है, हंड्रेड सौ प्रतिशत, शत प्रतिशत था, जिसका मान आप लोग उसको सोलह आना, आप कहते हैं ना सोलह आना, सच में बोल रहा हूं, यानी कि पूरा, इसमें कोई झूठ नहीं है, कोई इंप्योरिटी नहीं है। तो उसी प्रकार से कहता है एक गोटा टाका था, झारखंड के बारे में कहा जा रहा है, जब यहां पर बात हो रही है झारखंड की तो झारखंड के बारे में कहा जा रहा है कि झारखंड एक टाइम था जब गोटा टाका था, हंड्रेड प्रतिशत था, इसको बंटवारा नहीं किया गया था, इसको टुकड़ों टुकड़ों में बांटा नहीं गया था, पूरा का पूरा यह सोलह आना था। देख ओकरा मोटा गोटा, मतलब उसको देख करके, झारखंड की यह स्थिति देख करके, अरे यह तो पूरा मोटा, मतलब इसमें तगड़ा तगड़ा जो है यह मोटा गोटा धने भोरल भुए कोठा। कहता है कि देख करके इसके इसके मतलब जो इसका धन संपत्ति, इसका प्राकृतिक संपदा, इसका इसमें जो प्रकृति का जो भर भर के यहाँ पर धन भरा गया था, है ना, क्या है प्राकृतिक संपदा यहाँ पर बहुत थी, है ना, खनिज संपदा, कोयला बहुत ज़्यादा है, मिनरल्स बहुत ज़्यादा है, तो इसको देख करके, यहाँ के धन संपत्ति को देख करके, अरे बहुत मोटा मोटा माल है, मोटा तगड़ा माल है, ठीक है, मतलब मोटगर माल कहते हैं ना कि, कि यहाँ पर बहुत धनी माने है, तो इसको देख करके, यहाँ के जमीन को देख करके इस तरह का करेले तकर टुकड़ा टोना, इसको टुकड़ा टोना करने के लिए खिदी खिदी कर काट देला, और खत, मतलब खिदी खिदी का मतलब टुकड़ों टुकड़ों में इसको बर्बाद करके काट दिया गया और चार टुकड़ों में इसे बांट दिया गया। जब यह सोलह आना था, एक पूरा गोटा टाका था, लेकिन लोग जो है इसके संपत्ति को देख करके, प्राकृतिक संपदा से देख करके रहा नहीं गया और वो लोग क्या किया, इसको टुकड़ा टुकड़ा करके काट काट कर इसको चार टुकड़ों में बांट दिया। चलिए आगे क्या बोलते हैं, कहता है जब इसको चार टुकड़ों में बांट दिया गया तो क्या किया गया। देखो चार टुकड़ों में सोलह आना था, सोलह आना को चार टुकड़ों में कैसे बांटा, तो एक जगह दो आना, एक जगह दो आना कर दिया, एक ठिने बस दो ये आना, दो आना दे दिया, ठीक है, दो आना, सोलह आना में दो आना तो कितना बचा चौदह आना। दोसर ठिने दूसरे जगह क्या कर दिया, तीन आना, तुम लेके जाओ तीन आना, है ना। और तेसर ठिने चार आना, तो चार तीन सात दो नौ, अब बचा कितना सोलह आने में सात आना। तो कहता है अब यह क्या किया, और जो आर नुकाई दिले चिन्हा, और फिर क्या किया, इन सबको बांट खूट करके जो बचा उसका भी जो चिन्ह है, उसका भी जो प्रतीक है, उसको नुकाय दिया, उसको छिपा दिया, ठीक है, उसको छिपा दिया। किस तरह से देखते हैं, जो हमारा अखंड झारखंड था, जब वह पूरा का पूरा सोलह आना था, हंड्रेड प्रतिशत था, अखंड था, संपूर्ण था, उसको तोड़ करके काट करके बांट दिया चार टुकड़ों में, टुकड़ों टुकड़ों में कर दिया। और टुकड़ों टुकड़ों में करने वाले लोग जो हैं फिर क्या कहते हैं सुनिए, भीनू ठिने राइक सात आना, फिर क्या किया, वह जो सात आना बचा था, जैसे कि मैंने बताया कि नौ आना तो नौ आना सोलह आना में से नौ आना को तोड़ करके काट काट करके क्या किया, छिपा दिया गया। अरे कहाँ है कोई, सोलह आना में नौ आना तो छिपा दिया गया। कहता है क्या, और नुकाई दिले चिन्हा, मतलब छिपा दिया गया, उन सबको छिपा दिया गया। दो आना तीन आना कहाँ गया, जैसे आपके पास सोलह आना है, आपसे छीन करके नौ आने को क्या किया गया, छिपा दिया गया, है ना। अब बचा सात आना, अब सात आना में क्या हो रहा है, तो कहता है भीनू ठीने राइक सात आना, जो हमारे पास सात आना बचा था उसको अलग जगह पर रख करके क्या किया जाता है कि फड़े फड़ैर फुलला फरवैया सब, जो फरवैया जो क-, तोड़ने वाले थे, जो विभाजित करने वाले सब थे, ठीक है, वह लोग क्या करते हैं, फुल्ला मतलब जो है पूरा तरह से, हाँ चलो अब क्या करना है, फुल्ला मतलब उस तरह से मन में कि चलो अब तुम लोगों के लिए हम कुछ करते हैं, झूठ मूठ का जो दिखावटी होता है वह करने लगा। और क्या कहता है, रही तो मोटे साते आना, और हम ही लोग को समझाने लगा कि यहाँ पर क्या था, सोलह आना नहीं था, बस सात आना ही था, ठीक है, तुम लोग गलत समझ रहे हो, साते टाके सोलह बूझ के लेला तो हिन झंझट नाना, और सात आना को, सात टाका को तुम लोग सोलह बूझ लिए, ठीक है, और यही समझ के, यही जो सोलह तुमने समझ लिया, इसमें बहुत सारे झंझट बखेड़ा तुम लोगों ने अपने लिए मोल ले लिया। झंझट नाना मतलब अलग अलग प्रकार के तुम लोगों ने झंझट मोल ले लिया, यही समझ के सात आना था तुम्हारे पास और तुम बोल रहे हो सोलह आना था, अरे यहां तो सात ही आना है, और तुमको मैं बता रहा हूं ना सात ही आना है। क्यों तो कहे छह आना, अरे और उसमें सुनिए, कोई कहता है अरे सात आना भी नहीं था भाई, छह आना ही था, तुम लोग जानते क्या हो, छह आना ही था, तुम लोग सोलह सोलह रट्टे पड़े हो, कुछ नहीं था, तोड़ भांग के तुम लोग पागल हो, छह आना ही था, ठीक है। तुम लोग क्या सिर्फ रहे सच्चाई जाना, ये सच्चाई जानो, छह आना ही था, सात आना सात आना कर रहे हो कैसे। अब सोलह में एक और छह होता है, एक और छह मिलके सोलह बनता है, तो कहता है बावा धायरे एक नाय रहलई बिचकुन उठिन सुना। अरे पागलों, वहां छ-, जो एक और छह में जो तुम सोच रहे हो, जो छह के, छह के बायां क्या होता है, एक होता है, तब सोलह बनता है, तो बायां में एक नहीं था, वहां जीरो था, और तुम लोग क्या बोल रहे हो, एक बोल के सोलह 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 झुट्टे सोलह बोल रहे हो, तो वही तो तुम लोग गलतफहमी बने बेटे पड़े हो। क्या बोलता है, सही फहम से छह टाके सोलह बुझे ताना बाना, और यही गलतफहमी में जी, वन को जी, जीरो को वन समझ लिए और सोलह बोलने लगे, और यही गलतफहमी छह को सोलह समझ लिए, सोलह समझने लगे, और आज जो इतना झंझट ताना बाना हो रहा है वही कारण से हो रहा है, उसी गलतफहमी के कारण। गजब कर रहे हो यार। तो यही जो है अलग अलग आदमी हम लोगों को समझा रहे हैं। अब आगे क्या आ, मतलब होता है, वह बोल रहे हैं, अ, कवि जी कि ई क्षेत्र कहानी सुना, कहानी सुना कते जे फेचाड़ तो ही गुना। मतलब यह क्षेत्र की कहानी तुम लोगों ने सुना कि ये पहले क्या था, झारखंड पूरा पूरा अखंड झारखंड था, बहुत बड़ा झारखंड था, एक, अ, बृहद झारखंड था, बड़ा झारखंड था, हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत सोलह आना सोलह टाका झारखंड था। इसको तोड़ के, इसको काट छांट के, इसको चार टुकड़ों में बांट करके उसके बाद जब सात आना बचा, उन सात आनों में भी लोग कह रहे हैं छह आना ही था, तुम लोग पागल हो, तुम लोग मंदबुद्धि हो, तुम लोगों को कुछ आता ही नहीं है। सोलह में पहले जो एक था उसको तुमने एक समझ लिया, लेकिन वह जीरो था, तुम्हारे पास तो यही है। अब क्या है, कहता है सुनो इस क्षेत्र की कहानी कि यही है, कते जे फेचाड़ तो ही गुना। मतलब कितने तरह का यहाँ पर जो है षड्यंत्र रचा गया था, कितने तरह का यहाँ पर जो है बंटवारा करने के लिए लोगों को जो चाल चलन, जो दुष्टता यहाँ पर की गई थी, तुम लोगों ने सुना और तुम लोग ही इसका गुणगान करो, तुम लोग ही इसको समझो क्या है यहाँ की बात। एगो हलई गोटा टाका जकर मान सोलह आना, जो कि एक था गोटा टाका यानी कि पूरा का पूरा झारखंड था जिसका मान सोलह आना था, लेकिन लोगों ने, लेकिन उन सब।
वैसे लोग जो कि बहुत ही बुरे लोग थे, उन्होंने यहाँ के झारखंड की मिट्टी को, झारखंड की धरती को टुकड़ों में बांट बांट करके हम लोगों को आज जो है छः आना सात आना करके हम लोगों के साथ शोषणकारी दमन किया है, काम किया गया है। तो यह था कि एक था झारखंड सोलह टाका था, सोलह आना था, जिसका एक था सोलह टाका गोटा टाका, जिसका मान था सोलह आना। यही है कविता। अगला कविता है मोरेक लूर, यानी कि लूर का मतलब क्या होता है? अक्ल होता है, है ना, और मोरेक मतलब मरना। इतना तो हम लोगों ने खोरठा अभी तक पढ़ लिया है। तो कहता है मरने का अक्ल, यह इसकी रचना कब करी गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। कब करी गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। और इसमें क्या कहा गया है देखते हैं। कहता है इसमें कि मोरेक लूर सीखा संगी, यानी कि अरे साथी, अरे संगी, मरने का अक्ल सीखो, मरने का अक्ल सीखो, यानी कि मरने से मत घबराओ, मौत से मत डरो, क्योंकि जो मौत से डरता है वो वीर नहीं होता है। वह क्या होता है? वह एक दब्बू होता है, वह डरपोक होता है, और वह उसके अंदर पुरुषार्थ नहीं रहती है। जो मरने से डरता है, जो कुछ करने से डरता है, जिसके सर पर कफन नहीं बांधा रहता है, वह कुछ करने से भी डरता है, वह कुछ खतरा लेने से भी डरता है, वह कुछ डिसीजन लेने से डरता है। तो सबसे पहले साथी मरने का अक्ल सीखो, यानी कि मौत से मत डरो। अगर कहता है बांचे अपने आए जे, तो कहता है मरने का अक्ल सीखो। अगर तुम लास्ट अपना अल्टीमेट सीख लोगे कि नहीं क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा मरना ही तो है, चलो कर लेते हैं, पुरुषार्थ कर लेते हैं, क्या होगा ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, मर जाएंगे। अगर यह आपने सीख लिया तो आपको बचने का भी अक्ल आ जाएगा। आप इस जिंदगी में, इस जीवन में कुछ कर लेंगे, आपको बचने का भी अक्ल आ जाएगा। मोरेक लुइर ले बीच भेले, अगर मरने के अक्ल से, यानी कि मरने का अक्ल, यानी कि मरने के नाम से, मरने के नाम को सुनते ही अगर तुम उससे भागोगे तो इतिहास सचे बांचे दे। तो कहता है कि मरने का अक्ल से अगर तुम भागोगे, मरने के नाम से तुम भागोगे, मौत के नाम से अगर तुम भागोगे, तुम एक कायर हो जाओगे। और कायर को इतिहास मतलब जो है वह बचने देता है क्या? बताओ, पूछो, पूछ रहा है कि इतिहास जो है कायरों को कभी याद रखा है? मतलब इतिहास में तुम मर जाओगे। आज तुम बात करो, सुभाष चंद्र बोस को तुम याद रखते हो, आज भगत सिंह को याद रखते हो, आज महात्मा गांधी को याद रखते हो, आज सुभाष राजगुरु को याद रखते हो, आज जो जितने भी क्रांतिकारी हैं, आज सिद्धू कानू को याद रखते हो, आज तिलका मांझी को याद रखते हो। क्यों याद रखे हो? क्योंकि वह मरने से नहीं डरे थे दोस्तों, वह मरने से नहीं डरे थे, इसीलिए वह इतिहास में जी गए, इसीलिए वह इतिहास में आज उनका नाम है। वह पुरुषार्थ करने से नहीं डरे। लेकिन उसी समय के वैसे लोग जो अंग्रेजों की गुलामी करके इस प्रकार से जीने की कोशिश किए कि नहीं हम जिएंगे, हम किसी प्रकार से जी लें, किसी प्रकार से बच जाएं, आज तुम क्या उसको याद रखे हो? वह इतिहास में मर चुके हैं। इसीलिए मरने का जो खौफ है, जो मरने का डर है, उसको छोड़ो और मरने का अक्ल को से सीखो, उसके दोस्ती बनाओ। अरे साथी यह करो। आगे क्या कहते हैं देखिए, मोरेक लुइर जकर भेलई बाँचेक ओकर लोभ नाय, करेक जकर बाइन भेलई त कहे कर तो तकर क्षोभ नाय, मरण से जकर टान भेलई जिंदगी तकरे ठीन अलई। कहता है कि मरने के, मरने से जिसको आ, मरने का अक्ल जिसको हुआ, यानी कि मौत से जिसको ताना बाना हो गया, मौत के साथ जो है आकर्षण हो गया, मौत मतलब बचने का जिसको लोभ नहीं है कि अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा मर जाएंगे, लेकिन कभी भी शोषित नहीं होंगे, किसी के शोषण के शिकार नहीं होंगे, किसी से दब करके नहीं रहेंगे, अपने आवाज़ को हमेशा बुलंद करके रहेंगे। जो इस प्रकार से किया, जो जिसको मरने का लूर हो गया, जिसको बचने का लोभ नहीं है, जिसको काम करने का रास्ता बनाने का अ, अकल आ गया, जिसको कि कहने का, जिसको करने का क्षोभ नहीं है, लोभ नहीं है, जिसको मरने से जकर से मरने, मरण से जकर टान भेले, टान का मतलब जिसको मरने, मरण से आकर्षण हुआ, खिंचाव हुआ उसकी ओर, जिसको मौत से खिंचाव हुआ, अरे मर जाएंगे लेकिन कुछ कर जाएंगे, कुछ देश के लिए कर जाएंगे, कुछ अपनी जमीन के लिए, कुछ अपनी सरजमी के लिए कर जाएंगे, कुछ अपने घर के लिए, कुछ अपने द्वार के लिए, कुछ अपने भाई के लिए, कुछ अपने बहन के लिए कर जाएंगे। तो क्या होगा कि मरण से जकर टान भेलई जिंदगी तकरे ठीन अलई। कहता है जिसको मरने से खिंचाव आया, जिसको मरने से आकर्षण आया, जिंदगी उसी के पास आया है दोस्तों। यानी कि इतिहास आज उसी को याद करता है, इतिहास आज उसी का गुणगान करता है, दब्बुओं का जो कायर है उनको याद नहीं करता है। बस मरने का अक्ल सीख लो। चलो आगे क्या कहते हैं देखते हैं। अब क्या है देखिए, जापान देखा तनी मुटुक सागर कोरे खेले देश। अब यहाँ पर जो है मरने का अक्ल, जिसको मरने से डर नहीं रहा, जिसको पुरुषार्थ करने से डर नहीं रहा, जो कि दब्बू नहीं है, जो कायर नहीं है, जो साहसी है, जो साहसी है वही मरने से नहीं डरेगा। नहीं तो क्या होगा कि हम शोषित हुए जा रहे हैं, हुए जा रहे हैं, लेकिन आवाज़ उठाने का ताकत नहीं है, आवाज़ उठाने का जो हमारे अंदर जो गट्स है वह ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मैं डर रहा हूं कि मेरे साथ कहीं मारपीट ना हो जाए, मार कुटाई ना हो जाए और मैं कहीं मर ना जाऊं। तो ऐसा सोच वाला लोग कुछ नहीं कर सकता है। तो वही मरने का अक्ल सीखो दोस्तों, संगी साथियों, और अगर तुम्हारे ऊपर शोषण हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाओ। देखो यहाँ पर मैं तुमको कुछ बातें बता रहा हूँ, मैं तुमको कुछ उदाहरण से तुम्हें दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जिसने मरने का अक्ल सीखा, जो मरने के नाम से नहीं डरे, आज उसी का नाम, उसी का इतिहास याद कर रहा है, गुणगान कर रहा है। जापान को देखो जो कि सागर के गोद में, सागर, जापान क्या है, एक सागर के किनारे, समुद्र के किनारे वाला देश है। तो कहता है जापान को देखो जो सागर की गोद में खेलने वाला एक देश है, सागर की गोद में खेलने वाला एक छोटा सा, तनी मुटुक मतलब एक छोटा सा देश है। यह सदियाक अध्ययते कुछे कुछे बछर जब रही शेष, मतलब वही सदी में क्या हुआ था, देखो यहाँ पर बात हो रहा है ना कि जब जापान पर हमला किया गया था, जापान को पूरी तरह से खत्म किया गया था। ये पूरा सारांश इसका स्टेंजा का यही है। जापान को कब पूरी तरह से खत्म किया गया था, खत्म करने की कोशिश की गई थी अमेरिका के द्वारा। आपको याद है ना, नागासाकी और हिरोशिमा पर जो परमाणु अटैक किया गया था अमेरिका के द्वारा। तो वही कहता है कि जब द्वितीय विश्व युद्ध हो, हो रहा था तो उस समय जापान के ऊपर धरती का एक बड़का धनी देश, धरती का बड़का धनी देश कौन था उस समय, अमेरिका। खोजला ओकरा गुचवेले, मतलब उसको पूरी तरह से, गुचवेले का मतलब पूरी तरह से विनाश करने के लिए उसने क्या किया, प्रयास किया।
पूरी तरह से विनाश करने का खोजा, तो क्या होता है, मलकिन मोरेक लुइर करल तकर एगो कोढ़ी फूले। लेकिन उसी समय मरने का जो है एक लोग, जापान के लोग जो एक है उसको क्या हुआ, लूर हुआ, मरने से नहीं डरा और मरने के लिए वह क्या किए, चलो अब मर जाएंगे लेकिन अपने देश के लिए कुछ कर जाएंगे, अपने मातृभूमि के लिए कुछ कर जाएंगे। तो क्या होता है, मरने का लूर जो है एक वहीं पर जापान के कोढ़ी फूले का मतलब आप यहाँ पर यह समझ सकते हैं, कोढ़ी का समझते हैं, फूल जब होता है तो फूल जब पूरा फूलता है तो फूल होता है, और फूल फूलने से पहले वह कोढ़ी हम लोग उसे बोलते हैं, गांव समाज में उसे क्या बोला जाता है, कोढ़ी बोला जाता है। यहाँ कोढ़ी, कोढ़ी है, कोढ़ी नहीं है, तो कोढ़ी है फूल खिलने से पहले जब छोटा होता है, तो यहाँ पर कोढ़ी फूले मतलब कि एक ऐसा लड़का जो कि पूरी तरह से अभी युवक भी नहीं हुआ था, युवावस्था में भी नहीं था, छोटा सा था, छोटा सा लड़का, यहाँ पर यह बोल सकते हैं कि जो नवयुवक था वहां पर उसने मरने से डरा नहीं और जहाज जो था प्रिंस ऑफ वेल्स डूबल, बस जापान के कलेश गुचल। मतलब क्या किया था उसने कि जो अमेरिका का जहाज था प्रिंस ऑफ वेल्स, उसको लेकर के कैसे वह डूबा था, तो आप इस कहानी को जाकर के सर्च कीजिएगा कि जापान का एक, एक लड़का था जो कि बहुत नवयुवक टाइप का था, और जब प्रिंस ऑफ वेल्स जहाज आ रहा था जापान को पूरी तरह से विनाश करने के लिए, उसमें बम वगैरह डाले गए थे, तो जो यहाँ का जापान का एक लड़का था एक जहाज को लेकर, एक, एक फाइटर प्लेन को लेकर के उसी जहाज में जाकर के टक्कर दे मारा था हथियार को भर, भरे हुए हथियार से, और पूरा का पूरा जो है जहाज वहीं पर जल करके भस्म हो गया और उसी समुद्र में वह डूब गया। और जापान का क्या होता है, जो कलेश है वह खत्म हो जाता है, जापान की विपत्ति मिट जाती है। अगर वह उस समय वह नहीं करता और मरने से डरता तो बताइए दोस्तों क्या ऐसा हो पाता? पूरा का पूरा जापान आज उसको याद करता है, उसके इतिहास को, उसके पुरुषार्थ को याद करता है, और किसी जापानी को या बारे में नहीं याद किया जाता है जो उस समय मरने से बचने का डर रहे थे। ठीक है, आगे देखिए क्या कहते हैं। अब आगे जो है एक ईसा मसीह के बारे में बात करी जा रही है कि जब मोरेक लुइर करलक ईसा, जब ईसा मसीह जो है आप लोग जानते होंगे इसी जीसस जो है उनको किस तरह से सूली पर चढ़ाया गया था, तो वह अगर डरते, मरने का उसको डर होता तो वह सूली पर चढ़ते, हंसते हंसते चढ़े थे। तो कह रहे हैं कि ईसा मसीह जब मरने का उसको डर नहीं था, मरने का भय नहीं था, मरने का जब उसने अकल किया, मरने का जब वह मतलब मरने से नहीं डरा, तब जाकर के जो बाँच के दो हजार साल मतलब जो मरने का उससे डर नहीं था, ईसा मसीह को मरने का डर नहीं था। और आज दो हज़ार साल यानी कि हम लोग आज दो हज़ार बाईस साल में हैं और जीरो साल ईसा मसीह के जन्म को माना जाता है, उससे ईस्वी होता है और उससे पहले ईसा पूर्व। तो आज जो ईसा मसीह का जन्म से दो हज़ार साल बाद भी जिन्होंने कितने किस्म का अलग अलग प्रकार के जाल यानी कि षड्यंत्र को, कुछ दुष्चक्र को झेला था और आज भी जो है वह बूढ़ा नहीं हुए हैं। क्या बताइए कोई ईसा मसीह का बूढ़ा स्वरूप को याद करता है? और आज अगर ईसा मसीह नहीं उस प्रकार से मरते एक मानव समाज के हित के लिए तो आज उसे कोई याद नहीं करता। लेकिन सोचिए जरा सा, जब उसे मरने का अक्ल हुआ, मरने का जब उन्होंने उनको कोई डर नहीं था, तो आज भी वह दो हज़ार साल भी बाद भी आज वह बूढ़ा नहीं हुए हैं। आज उसे इतिहास याद कर रहा है, मोरेक लुइर जब करलक ईसा।
अब कहता है कि मरेक मुध मर में मातल बिरसा, कहता है कि मर मरने के नशा में, मद में, मरने के मंत्र मुग्ध होकर, मतलब मरने से कोई डर नहीं है, बहुत आनंदित है, मर जाएंगे तो मर जाएंगे दोस्तों, लेकिन उस उस आताताई अंग्रेज को, उस वैसे लोगों को, वैसे फिरंगी को क्या करते हैं, लुच्चा, दलाल, साम्राज्य चाकर जो भी है, उन जैसे लोगों को मैं मार करके मरूंगा, अपने समाज का, अपने देश का मैं माटी का क्या करूंगा, कर्ज चुकाऊंगा, मुझे मरने से कोई डर नहीं है, लेकिन शोषण करने वालों को मैं मार के मरूंगा। यानी कि मरने के नशे में, मरने के मंत्र मुग्ध आनंदित करने वाले नशा में माता हुआ जो बिरसा था, उसके डर से फरंगी फिरंगी जो है फिरा हला दिशा, यानी कि उसके डर से फिरंगी जो है भटके भटके फिरते थे। अगर अगर उसका साथ मने के मारे मोरे के डरे, मतलब कि मरने के डर से लुच्चा, दलाल, साम्राज्य चाकर, मतलब कि जो अंग्रेजी समय में अंग्रेजी साम्राज्य अंग्रेजी साम्राज्य का जो चाकर था, मतलब यहाँ के लोग थे, लेकिन मरने के डर से अंग्रेजों का पैर चाटते थे, अंग्रेजों का तलवा चाटते थे, उनके चमचे की तरह यहाँ के लोगों को ही वह लोग मरने के डर से मरवाते थे। आज उसको हम लुच्चा, कायर यही कहते हैं, दलाल ही कहते हैं, उसे अच्छे नाम से हम लोग नहीं पुकारते हैं और ना ही उसे याद किया जाता है। बस एक ऐसे वर्ग को बोला जाता है जो लुच्चा था, कायर था, दलाल था, दुष्ट था, उन लोगों को वैसे ही नाम दिया जाता है। तो अगर वह भी मरने से नहीं डरते तो आज उसका नाम उस प्रकार से नहीं लिया जाता। तो वही कहता है, मतलब मरने के डर से जो है कायर, लुच्चा, दलाल, साम्राज्य चाकर, देश का दुश्मन, चिन्हा हुआ चोर जो है उस सिंह के, यानी कि वह बिरसा को, वह शेर को जेल में डाल डल, डलवा दिया। ठीक है, मरने के डर से अंग्रेजों का साथ दे करके उस सिंह को, उस शेर को जेल में डलवा दिया। लेकिन तब भी आज भी झार झार पात पात, यानी कि हमारे झारखंड वासी, झारखंड जंगल, झारखंड के जंगल के झार झार पत्ते पत्ते जो है, जंगल जंगल जो है, आज भी बिरसा के बिरह में, आज भी बिरसा को याद करके हिलते हैं, गाते हैं, उनके नाम के रस को याद करके आज भी मंत्रमुग्ध होते हैं, उनको याद करते हैं। क्या कोई लुच्चा, कायर, दलाल को आज याद किया जाता है क्या, जो मरने के डर से उस आतताई अंग्रेज का तलवा चाटने लगे, उसे कोई याद नहीं करता है। अब आगे क्या होता है कि जो बिरसा जो बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा जिसे कहा गया, ठीक है, आर सैले हुकुमदारी ठेकलई आई बाई, हुकुमदारी ठेकलई आई बाई। और इसीलिए जो है बिरसा का जो वह प्रभाव था, बिरसा का जो क्रांतिकारी सोच था, बिरसा का जो साहस था, एक शेर बिरसा को जो यहाँ के हुकुमदारी, यहाँ का जो प्रशासन है, जो यहाँ का एक एक प्रशासन व्यवस्था है, हुकुमदारी जो है, ठेकादार ठेकेदार लोग जो है वो आए बाएं जो है इनके बारे में बकने लगे। क्या बकने लगे? अजगुत हुइलेक असर ले डेराए। कहता है अजगुत हुइलेक मतलब हुइल का, हुल का मतलब क्या होता है, कहते हैं ना हुल, है ना, उसके क्रांतिकारी जो उसका अद्वितीय क्रांतिकारी प्रभाव था, ठीक है, अद्वितीय यानी कि जो उनका उनका जो साहस था, उनका जो आ, स, स, मतलब यह हिम्मत था, उन वह अद्वितीय था, ठीक है। और उनके असर से, उसके प्रभाव से डर करके मानुष भावटा दिए ले उड़ाए। कहता है और उसके प्रभाव से डर करके उनके मनुष्य रूप को, उनके मनुष्य रूप को लोगों के सामने आने नहीं दिया और उसको उड़ा दिया। मतलब कि लोग यह ना समझ ले कि एक मानव होकर के कोई इतना कर सकता है, एक अकेले मानव होकर के कोई बड़े बड़ों को अपने कर्मठता से, अपने साहस से बड़े बड़े साम्राज्य को हिला कर रख सकता है। तो उसके मानव जो, उसका जो मानव रूप था, उसका जो मानव भाव था, उसको अति करके मतलब उड़ा दिया, उसको हटा दिया और छिपा दिया और उसको क्या कहा, भगवान बिरसा बना दिया, ठीक है। और भगवान बना करके लोगों में क्या संदेश देने की कोशिश करी कि आदमी ऐसा नहीं कर सकता है, वह भगवान था, वह कुछ और था, कुछ अलग था, तभी जाकर के उसने ऐसा कर पाया। लेकिन कहता है कि जो उनका हुईले तकर मोहड़ाक नुकाए, और क्या भगवान उसको बना करके, मतलब भगवान बना करके पेश कर दिया। उसका जो एक मानव जैसा रूपी था और उसमें जो वह साहस था, शेर के जैसा उनका जो गुण था, उसको क्या किया, उस उसके चेहरे को छुपा करके उसे भगवान बना दिया गया। और तथु की बिरसा के असर जाई सौ सौ बचर फरीज दिखाई। लेकिन फिर भी बताओ, क्या बिरसा का जो असर है, जो बिरसा उलगुलान का असर है, क्या वह कभी जा पाएगा क्या? सौ सौ साल के बाद भी वह हमें साफ साफ दिखाई देगा। तो यहां पर यही है कि मरने का अक्ल करो, मरने से मत डरो, साहस करो, कर्मठ बनो, पुरुषार्थ करो, ठीक है, कायर मत बनो। आगे देखिए क्या कहते हैं। आगे कह रहे हैं कि मरने के मोरेक लुइर ले निगुड़वा जदी ई जगत विशाल हमनिक रहतल। कहता है कि मरने के अक्ल से, यानी कि मरने के नाम से, मरने के अक्ल से, मरने का जो यह बुद्धि है, अगर इससे हमारा जो यह विशाल संसार है, हमारा विशाल जगत, हमारा जो यह विशाल ब्रह्मांड है, इससे मरने के गुण से, मरने के लूर से, मरने के अक्ल से अगर यह अनभिज्ञ रहता, अगर अनजान रहता, यानी निगुड़वा का मतलब कि उसको यह नहीं जानता अगर मरने के लूर को, और मरने से सब कोई डरता, ना ना हम ना मरेंगे, ना ना हम ना मरेंगे, तो क्या होता? तो आज की भुइये पानी सरगे पैत दिन लौतन लौतन नारा लागतल। कहता है तो आज अगर कोई मरने से डरता, जैसे कि जो हजारों सालों से, हजारों हजारों सालों से आप देख रहे हैं, आप जो जिस समय अभी बैठे हुए हैं हमारे साथ, हमारे साथ आप पढ़ रहे हैं, आप मोबाइल में, लैपटॉप में, इंटरनेट, फलाना ढेमका, जितना भी चीज आपके पास है, सूर्य के पास चला गया, मंगल, बृहस्पति, शुक्र मिशन जा रहा है, है ना, इतना इसरो मिशन जो पृथ्वी को हम लोगों ने नाप लिया है, क्या आज हम लोगों के पास यह आ पाता? आगे देखते हैं, यह जो नया नया नारा, यह जो नया नया नारा रोज लगता है, नित प्रतिदिन जो नया नया नारा लगता है, प्रतिदिन मतलब नया नया नारा मतलब अलग अलग प्रकार के जो आप सुनते होंगे कि आज जो है आपके पास क्वाड कोर प्रोसेसर आ गया, आज जो है आपके पास आई सिक्स आ गया, आज हमारे पास क्या बोलते हैं क्वांटम टेक्नोलॉजी आ गया, नैनो टेक्नोलॉजी आ गया। तो यह जो नया नया नारा जो है हम लोगों का रित प्रतिदिन जो आप सुनते हैं, जो आपके सामने लगता है, क्या यह लग पाता? इजाद बा कहता है कि कई कते लोग मोरन साज सजौला इजाद बा खोज के आवा में। कहता है कि कितने कितने लोग जो हैं वह अपने मरने का, वह अपने मर, वो उन्होंने, उन्होंने अपना बलिदान दिया है, अपने मरने का साज सज्जा सजाया है। और क्यों? तो बस वही आविष्कार में, इजाद में ऐसा बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे हैं जो कि इजाद आविष्कार करने में उनका, उनका जान चला गया है। अगर वह मरने से डरते, अगर कोई ऐसा लोग होता थॉमस अल्वा एडिसन या फिर उससे पहले जो निकोलस था, अगर वह बिजली से डरते तो, तो क्या वह कभी बिजली पर आविष्कार कर पाते? अगर वह, अगर उन्हें लगता ना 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 हम मर जाएंगे, अगर इस प्रकार का होता, अगर कोई जो अभी एरोप्लेन है, हेलीकॉप्टर है, जो, जो आपके सामने अभी आप कहीं भी उड़ करके चले जाते हैं, मन के स्पीड से आज जो है सब स्पीड हमारा जो यूनिवर्स है वो चल रहा है, तो बताइए ऐसा हो पाता? ऐसे आविष्कार में बहुत सारे लोग मरे भी होंगे, बहुत सारे लोगों ने अपने मृत्यु सज्जा सजाया भी है, तो क्या ऐसा नहीं हो पाता अगर लोग बच बच के रहते? अगर लोग जो है, अगर पुराने समय से हम लोग अभी भी आदि मानव की जिंदगी जीते, अगर लोग ने अब आग का आविष्कार ना किया होता, अगर लोगों ने धातुओं का खोज ना किया होता, अगर लोग नया नया खोज आविष्कार नहीं किए रहते। बाइट पसराई, कहता है बाइट पसराई आपन सब चीज सवेरले दुनिया के काया के। कहता है कि सब कुछ भूल करके अपने सब कुछ को इस दुनिया को संवारने में उन लोगों ने बहुत बड़ा योगदान दिया है। जदि मोर गेल बादे सचे सचे कटियो कभू कुछ अंधार हतलई, पच्चीस हजार माइल धरती के हाथ तरे नाई घेरा हतलई। कहता है कि यदि मरने के बाद, यदि मरने के बाद सच में अगर अंधकार रहता, यदि मरने के बाद का जिंदगी जो है एक अंधकार में जिंदगी रहता, लोग मरने से डरते कि ना ना मर जाएंगे, कुछ ऐसा हो जाएगा, तो आज जो पच्चीस हजार माइल धरती तक हम लोग क्या किए हैं, इस घेरा को अपने हाथ के तर में, अपने हाथों के, अपने हाथ की मुट्ठी में इसे ले लिया है। आप जानते हैं ना हम लोगों ने कितने दूर तक कि ये सागर, समुद्र, महासागर, यूनिवर्स, धरती को पार करके स्पेस में चले गए हैं। आज ऐसा नहीं हो पाता। आगे देखिए क्या कह रहे हैं। अब देखिए आगे क्या कह रहे हैं कि हुड़ार बाघे के दयाए दबरल। हुड़ार मतलब सियार होता है, जो जंगल में जो शेर है, सियार है, बाघ है, है ना, उन लोगों के दया से ही दबे हुए अगर हम लोग अभी तक रहते, यानी कि अरे बाघ है खा जाएगा, अरे बाघ है आ गया खा जाएगा, सियार है दब के रहो, छिप के रहो, अगर उन लोगों के डर से ही, उन लोगों के डर से हम लोग जंगल में ही अगर अभी तक छिपे हुए रहते, तो आज जो आप अपने घर में बैठ करके इतने शानो शौकत से, इतना आपके पास अभी सुविधाओं की जो चीज़ें आपके पास है, जो आपके लाइफ को कंफर्टेबल बनाने के लिए जो आपके पास एसेसरीज हैं, क्या यह आपके पास आ पाता? नहीं। अगर लोग उस समय के लोग अपने मौत से ना डरते हुए निडर होकर के बाघ का सामना किया, और यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है कि एक समाज का एक ऐसे वर्ग का जिसको आपको सामना करना चाहिए, मरने से नहीं डरना चाहिए। अगर आप शोषित होते रहेंगे झारखंडी वासियों, अगर आदिवासियों, अगर वनवासियों, भोले भाले लोग अगर आप शोषित होते रहेंगे, और यह जो मानव रूपी जो मानव के रूपी जो जंगल में यह बाघ है, शेर है, ठीक है, अगर आप यहाँ पर शोषित होकर के डरते रहेंगे, दबरे हुए रहेंगे, अपनी आवाज़ को दबाए हुए रहेंगे, तो कभी भी आप सुख का भोग नहीं कर पाएंगे, कभी भी आप आज़ादी का रस नहीं पी पाएंगे। तो वही कह रहा है कि वो हुड़ार बाघे के दया दबरल, हुड़ार बाघ के दया से अगर अभी तक हम लोग वहीं पर रहते तो अभी हम लोग वन के भीतर में ही, जंगल में ही हमारा डेरा रहता। तो ऐसा नहीं किया, हम लोगों ने आ, साहस दिखाया, हम लोगों ने कर्मठता दिखाए, हम लोगों ने पुरुषार्थ दिखाया और बाघ को सामने साहस आकर के खड़ा हुआ और आज बाघ को भी अपने हाथों पर नचाते हैं। तो शोषण करने वालों को अपने हाथों पर नचाओ, वह मुट्ठी भर लोग हैं और तुम हो पूरे के पूरे समूह, तुम हो पूरे के पूरे झुंड, क्यों डरते हो? आगे निकलो, मरने के भाव से आज आज ही छुटकारा पाओ, मरने के से मत डरो, पुरुषार्थ करो, आगे बढ़ो, तभी तुम्हारा उद्धार हो सकता है। आगे देखिए क्या कहता है, धरती के कोड़ेक ऊ कोराटाए हापा धापा हाई लुटेरा रहतलो। और धरती की गोद में हम लोग जो अभी तक धरती की गोद में, मतलब धरती के दुलारे, धरती के गोद में जो हम लोग वही जगह लुटेरा वही सब रहता है ना, हम लोग वह उसी जगह रहते, लुटेरा वही बना रहता, ठीक है, हम लोगों का लुटेरा वही बना रहता, हम लोग केवल लुटते रहते, शोषित होते रहते। आर डांगे के जोरे सरग फोरा एहे मूर्खालिक फेरा रहतलो। और डांग के मतलब लाठी के जोर से सरग को फोड़ देंगे, है ना। यही बात हम लोग केवल मूर्खतापूर्ण बात करते रहते, यही यहां पर कहा जा रहा है। अब देखते हैं आगे। आगे है कि तो हमने सोना का रेखा, मतलब हमने हमारे पास सोना का रेखा था, सोना का रेखा, सोना का खान था, स्वर्ण रेखा। आपने स्वर्ण रेखा नदी के बारे में सुना होगा, जमशेदपुर में एक स्वर्ण रेखा नदी है। तो वही कहता है कि स्वर्ण रेखा नदी में जो था स्वर्ण सोना का रेखा था, वहाँ सोना का खान था। किरीबुरु पैसा का पहाड़, किरीबुरु जो था पैसा का पहाड़ था। किरीबुरु पहाड़ के बारे में आपने सुना होगा, किरीबुरु पैसा का पहाड़ था। रहल है कते सुंदर देखा, मतलब हमारे यहाँ सोना का खान था, स्वर्ण रेखा नदी जिसके नाम से जानी जाती थी। किरीबुरु पैसा का पहाड़ था, पहाड़ रहा मतलब हमारे पास था, कितना सुंदर था। देखिए किरी माने कचिया के करा टावान और पहाड़े के बुरु संथाली है नाम। किरी मतलब क्या होता है, कचिया पैसा का एक आ, मतलब जगह है ना, पैसा का, और पहाड़ का बुरु का मतलब संथाली में पहाड़ होता है। तो क्या क्या हो गया, किरी बुरु का मतलब पैसा का पहाड़। अब माने मारांग बुरु माने, माने कि इसका मतलब कि मारांग बुरु का मतलब क्या है, बड़का पहाड़ या भगवान। मारांग बुरु का मतलब, जैसे बुरु का मतलब क्या हो गया, पहाड़, और मारांग मतलब बड़ा पहाड़ या फिर भगवान। और कचिया के पहाड़ भेल चलते, मतलब पैसा के पहाड़ के चलते जो है सब ले बोड़ तकरो मानल हलते। जो यह पहाड़ पर्वत है उसको सबसे बड़ा मानव का के लिए माना जाता था।
उस समय हमारे यहाँ पैसा का पहाड़ था, सोने की नदी थी, सोने का खान था। और एते तलेवर तलियाइल भूमि, मतलब इतना तलेवर का मतलब ताकतवर बलिष्ठ है ना, इतना ताकतवर और बलिष्ठ जो समृद्ध भूमि था। तलियाइल का मतलब डेवलप्ड है ना, पूरी तरह से प्राकृतिक संपदाओं से, सोने की खान, पैसे का पहाड़, मतलब कि जो वहाँ लौह अयस्क मिनरल्स वो सब क्या है, पैसा ही तो है। तो वो सब जो पहाड़ था वो इतना ज़्यादा समृद्ध जो देश है हमारा झारखंड जो है, ठीक है, यह जो जमीन है, यह जो जगह है भूमि, और मड़वैया करत सोई सोई, मतलब सोई सोई का मतलब कि अभी क्या है, हवा पी करके रहता है, गरीब है। तो यहाँ के लोग क्या है, गरीब हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसी ऐसी चीजें थी, आप देखिए, आप सोचिए, तो यह लूट खसोट के शोषण करके यहाँ का लोगों को लूट लूट करके लोग यहाँ के गरीब हो गए। लेकिन जो मड़वैया है, जो बाहर के लोग हैं, उसको वह क्या हो गया, बहुत ताकतवर हो गए, बहुत ज़्यादा मतलब पैसा वाला हो गए। वही है कि आर मड़ जो है यहाँ के लोग गरीब हो चुके हैं, शोषित होकर के यहाँ के लोगों को लूट करके खसोट करके, यहाँ क्या नहीं था, सब कुछ था यहाँ पर, है ना, प्राकृतिक संपदा सब कुछ था, लेकिन यहाँ के लोगों को लूट करके खसोट करके शोषित कर करके यहाँ के लोगों का करला चेंद के छार छार बाँच गेलक छिनगल हाड़, यहाँ के लोगों को पूरी तरह से लूट के ठग के धोखेधड़ी से के साथ, मतलब चेंद का मतलब क्या होता है, ठगना, धोखे के साथ, है ना। तो कहता है जैसे कि इससे पहले हम लोग चेंद जबर है ना उस तरह से बात किया था, तो कहता है करला चेंद के मतलब ठग ठोगी के शोषित शोषण करके इन यहाँ के लोगों को छार छार कर दिया, मतलब पूरी तरह से परेशान कर दिया। और हम लोगों के पास क्या बच गया है, बस छिनगल हाड़ बच गया है, हड्डी का एक जो मतलब पूरी तरह से परेशान होकर के गरीब होकर के रह गए हैं। इसीलिए हे झारखंड वासियों, हे आदिवासियों, हे वनवासियों, हे भोले भाले लोगों, अब चेंदे के गाछे बूदा कोड़ा। कहता है अब जो वह गाछ को, मतलब वह जो चेंदने का जो ठगी पर ठगी रूपी गाछ है, जो ठग रूपी जो वह शोषक समाज है जो हम लोगों का शोषण करता है, उसके जड़ को, बूदा का मतलब जड़ एक तरह से होता है, उसके जड़ को उखाड़ो, मतलब पूरी तरह से उसके जड़ को, गाछे के बूदा को उखाड़ दो, है ना, उसको पूरी तरह से उखाड़ दो, उसका जो जड़ है, उसका जो मूल है उसे उखाड़ दो। अब बाँचे ले अपनौती मेल जोड़ा, और उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा, अपना अपना मेल, अपनापन बढ़ाना होगा, अपनौती मेल जोड़ा, तभी जाकर के एकता आप में आएगी, तब जाकर के कुछ हो पाएगा। और नहीं तो, नहीं तो हमनी के मोरल बादे नाती पुते सबे कहबथुन, और नहीं तो हम लोगों के मरने के बाद नाती पोता ये सब क्या कहेगा, मोरला तो हमर ठेपे से, मतलब मोरा मरा तो क्या हुआ, कोई बात नहीं, ठक ठेपे से कुछ नहीं, मरा तो मरा, है ना, कीजे करल हत बाजकुन, मतलब बच के ही उन्होंने क्या किया हमारे लिए, कुछ तो नहीं किया। तो अरे भाइयों, अरे संगी साथियों, मरने का लूर सीखो, यानी कि मरने का अक्ल सीखो, पुरुषार्थ करो, कर्मठ बनो, साहसी बनो, शेर की तरह खड़े हो जाओ शोषक, शोषकों, शोषक वर्ग के लिए, चुसवैया के खिलाफ, वह लोग जो हमें ठग ठग करके हमारे, हमें हमारा क्या हाल कर दिए हैं, उनके खिलाफ खड़ा हो जाओ। मरने से अगर बचोगे तो इतिहास तुम्हें कभी बचने नहीं देगा, इतिहास में तुम मरे ही रहोगे, तुम्हें कोई याद नहीं करेगा, कायर कहकर ही तुम्हें एक वर्ग को याद करेगा। इसीलिए मरने का लूर सीखो।
अब जो कविता है वह है जिंदगी का नाभान, यानी कि जिंदगी का जो एक उतार है, जिंदगी का एक जो एक ढलान है, वह है जिंदगी का नाभान। और इसकी रचना 1967 में करी गई थी, किनके द्वारा? ए के झा जी के द्वारा। एखन तो नाभान आइल नखे, मतलब अभी जो है वह एक ढलान, अभी जो है वह एक उतार नहीं आया है हम लोगों के जीवन में। से मुधैल, मुधैल माचा पाइल नखो, इसीलिए जो है मुधैल माचा का मतलब है एक ऐसा जगह, मुधैल माचा मतलब बहुत ऊंचा जगह, ऊंचा शिखर अभी हम लोगों के जीवन में, एक उन्नति का ऊंचा शिखर हम लोगों के जीवन में आया नहीं है। इसीलिए भीतरेक भावे भोबोर एखनो मनपुरवा भन भन गाइल नखे, इसीलिए हमारे भीतर का, हमारे अंदर का, हमारे अंतर आत्मा के अंदर का जो हमारा भाव है, उस भाव में भंवरा की तरह अभी भन भन अभी वह भंवरे की तरह गाया नहीं है। उन्नति के शिखर का अभी हम लोगों ने पाया नहीं है, जिंदगी का ढलान आया नहीं है। तो वही कहता है एखन तो नाभान आया नहीं है। ठीक है, देखो यहाँ पर आगे, अब आगे क्या है कि सगर हुइल पाला गावो हो पारे, मतलब कि आगे कह रहा है अभी तो उतार बाकी है, अभी हो सकता है कि ऐसा होगा। ठीक है, मतलब सगर का मतलब क्या होता है? बैलगाड़ी, मतलब जिंदगी का उतार अभी आया नहीं है, और सगर का मतलब बैलगाड़ी की तरह, बैलगाड़ी की चाल से चलने वाला जो हमारा जिंदगी है उसमें हो सकता है हुइल का मतलब क्रांति रूपी, जो क्रांति का रूप का जो गान है, जो गीत है, वह गाया जा सकता है। मतलब एक समय आएगा जब यह बैलगाड़ी रूपी जो हमारा जिंदगी कट रहा है, धीरे धीरे चल रहा है, उसमें एक क्रांति का भाव आएगा और क्रांति का गीत गाया जा सकेगा। ढुलढुली खेचराई खेदो हो पारे, और ढुलढुली का मतलब क्या है? एक आलसपना जो है कि नहीं चलो कोई बात नहीं, जैसा चल रहा है चलने दो, एक आलसपना जो है लोगों के मन में, एक आलसपना का एक जो खेचराई, एक, एक जो रोड़ा बना पड़ा है, वह हम इसे भगा भी पाएंगे, खेद भी पाएंगे, दूर भी कर पाएंगे। तब जाकर के क्या होगा, उठाने के मुड़ा, तब जाकर के मुंह उठा करके उस वह जो बात मैंने किया था मुधैन मुचा, मतलब एक ऊंचा शिखर पे, एक उन्नति के शिखर पे जा करके तब हम लोग खड़ा हो करके फिर अपने पंख को पसार करके बहुत ही प्यार से उसको झाड़ सकते हैं। मतलब एक उन्नति के शिखर पर, तरक्की के शिखर पर जा करके अपने पंख को पसार करके झाड़ सकते हैं। कोनासी और सोझा सोझी, चाहे किसी भी प्रकार से हम वहां पर, हमें कोई रोकने वाला नहीं है। कोनासी मतलब कोना कोनी या फिर सीधा सीधी, करे ठावे आप ओते बीच, मतलब पास में या फिर बीच बीच कहीं भी, है ना, मतलब हर जगह सराई सगरे, मतलब हर जगह जो है छलचल हुचके थिराइल डेमी जुड़ा हो पारे, मतलब कि हर जगह जब ऐसा होगा कि क्रांति जो हमारा जिंदगी का बैलगाड़ी के रूप में जिंदगी का गाड़ी चल रहा है, उसमें क्रांति का गीत गाया जा सकता है। और यह जो आलसी का आलसी आल, आलस लगा हुआ है, यह दूर करके लोग अब आगे बढ़ेगा, तब जाकर के एक उन्नति के शिखर पर हम लोग खड़ा होकर के अपने पंख को पसार करके झाड़ भी सकते हैं, किसी भी तरह से खड़ा होकर, तिरछा सीधा, पास में, कहीं भी, हर जगह जो है खुशी ही खुशी। और जब हम लोग क्या करेंगे, थिराइल डेमी जुड़ा हो पा रहे, और जो अभी हमारा नजर शांत बैठा पड़ा है, थिराइल डेमी का मतलब नजर शांत जो है वह जो है एक मतलब हम उससे क्या करेंगे, मेरा नज़र जुड़ा जाएगा। नज़र जुड़ाने का मतलब हम लोग खुश हो जाएंगे, हमारा दिल शांत हो जाएगा, ऐसा समय आएगा, अभी तो उतार बाकी है। आगे कहता है कि कहल गहल चलल नलल के आपन, मतलब हमारा जो कहनी है, जो हमारा कथनी है, गहल मतलब जो हमने अनुभव किया है, जो हमारा चाल चलन है, उन लोगों को उससे अपना जो साध है, अपना जो इच्छा है, उसको कोड़ेक बनाइत देख, मतलब जो हमारा इच्छा है, और कोड़ेक का मतलब क्या है, अपना दुलरवा, अपना दुलार। जब हम अपनी इच्छा को देखेंगे कि वह वह क्या हो रहा है, वह हमारे गोद, जब आपकी इच्छा जो है आप खुश हो जाएंगे, आपकी इच्छा आपके गोद में आ रही है, अगर आपकी इच्छा आपसे दूर जा रही है तो मतलब आपकी इच्छा पूरी नहीं हो रही है, लेकिन जब आपकी इच्छा आपके दूर गोद में दुलारा बन के आ रहा है, जब इस प्रकार के आपसे देखेंगे, मतलब आपकी इच्छा जो है पूरी होने का आपके पास जब लगेगा कि अब हो जाएगा, तो के जान सचे संग्रहिते हुलैक डिहर थी डिहर थी डेमी डड़वो पारे। तो कहता है कि अगर ऐसा होगा कि मेरा जो हमरा हमारी जो इच्छा है, जो हमने अनुभव किया है, जो हमारी इच्छा है, इच्छा को मैं मैं देखूंगा कि शायद अब पूरा हो पाएगा, तो शायद सच ही हम ऐसा देखेंगे कि जो के जान सचे संग्रहिते हुलैक, मतलब सच ही ऐसा हमें शायद जो है एक क्रांति होगी और हम लोगों को जो हमारा यह कूदता हुआ नज़र है, वह डिहर थी डेमी, मतलब जो ये हमारा कूद देख के जो ये हमारा कूदता हुआ नज़र है, यह ठहर जाएगा, ठहर जाएगा और ठहर ठहर के देख पाएगा हमारी यह स्थिति को। अब क्या बोलता है आगे, कहता है कि नाभान तत्के तकतकाइल से, कहता है कि नाभान नीचे उतरने के इंतजार में, मतलब तुम्हारा अभी तक नाभान हमारा आया नहीं है, जिंदगी का एक उतार आया नहीं है, और नाभान के तत्काइल, मतलब तत्काइल मतलब होता है कि किसी का वेट कर रहे हैं, ठीक है, और अगर इंतजार में आप बैठे हुए हैं, ठीक है, क्या बोलता है, नाभान तत्के तकतकाइल से, यानी कि आप जो इंतजार कर रहे हैं वह एक ज़िंदगी के उतार को लेकर के, तो क्या होगा, उसके लिए आपको क्या करना होगा, नाभान ठीक ठिकरे, यहाँ पर है अपने जिराव को धैर्य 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 के, कहता है कि अगर जो तुम बहुत दिनों से एक इंतजार कर रहे हो कि ज़िंदगी का उतार आएगा, तो अपने जीरा मतलब अपने दिल को अपने धीरज रखना होगा, धैर्य धैर्य के मतलब अपने जीरा को अपने धीरज रखना होगा, धीरज रखना होगा। ठिकरे नाय तकर डेमी जकर में, मतलब ठिकरे नाय जकर, ठिकरे नाय मतलब कि ठिकरे का मतलब यहाँ पर यह है कि तुम्हारा आंख जिस चीज़ के लिए क्या है, बरसों से तुम जो, जो एक आंख बिसराया हुआ है, पसराया हुआ है, तो उस तरह का नाभान जब आएगा तो ठीक है, तो तुम्हारा जो नज़र है, डेमी का मतलब जो तुम्हारा नज़र है वह आ, क्या हो, चौंधियाए नहीं, है ना, चौंधियाए नहीं, यही है ना, कहा गया अपने जीरा के धर मतलब धीरज रखो, ठिकरे नाय तकर डेमी जकर में, मतलब जो है तुम्हारा नज़र जो है उसमें चौंधियाए नहीं, तुम पागल ना हो जाओ। ताता ताही छचर पिछर डिहरने, मतलब जल्दी जल्दी में, ताता ताही जल्दी जल्दी में, और धदर पिछर का मतलब कि नीचे गिरते पड़ते रास्ते में चलते हुए, ठीक है, जल्दी जल्दी में नाभान नीचे समसहो पारे, और जो है गिरते पड़ते और नीचे उतरने में जो है नीचे गिरते पड़ते जल्दी जल्दी में है तुम्हें संभलना भी होगा, ठीक है, गिरते पड़ते अपना के अपन, अपने को संभालना भी पड़ेगा। और क्या कहता है, अपने को संभालना भी पड़ेगा इस रास्ते में। से भेऊ नाभान की पाइले नहीं के, कहता है कि, कि ई भेऊ नाभान से अभी, अभी तो आया नहीं है, क्योंकि तुम्हें तो अपने आप को संभालना भी है, यह इस तरह से धीरज रखो और, और यही सोचो, यह सोचो, यहाँ पर है ठीक रे ताई ताता ताई, इसमें तुमको अपने आप को संभलना पड़ेगा। और से भेऊ नाभान की पाइल नहीं के, से भेऊ का मतलब यह सोचो कि अभी जो है तुम्हारा उतार आया नहीं है और तुम धीरज रख के चलो, ठीक है, धीरज रखो, क्योंकि धीरज रखने से तुमको एक शक्ति मिलेगी और वह जो तुम अपनी नज़र जिसमें बिछाए पड़े हो जब आ जाएगा तो तुम्हारा आंख ना चौंधिया जाए, जल्दी जल्दी में गिरते पड़ते तुमको अपने आप को संभालना भी पड़ेगा। और यह सोचो कि अभी नाभान आया नहीं के, एखन तो नाभान आइल नहीं के, से मुधैन मचा पाइल नहीं के, अभी तो उतार आया नहीं है, वह जो ऊंचा उन्नति के शिखर पर हम चढ़ना चाहते हैं वह अभी मैंने पाया नहीं है। तो यह कविता था। अब देखिए यह जो कविता है, यह लास्ट कविता है, थोड़ा सा इसमें आपको हंसी आएगा। देखिए जैसे कि हर एक समाज में, हर एक भाषा में बच्चों को खिलाने के लिए क्या होता है, एक अलग से भाषा होता है। जैसे कि हम लोग अपने घर में बच्चों को खिलाना होता है तो पानी को क्या बोलते हैं, मम लोगे मम लोगे, या फिर जब बच्चों को खिलाते हैं हम लोग बोलते हैं अपने घर में कि घुगुआ घूग मलेल फूल, है ना। तो इस प्रकार से कुछ भाषा का यूज किया जाता है उसके साथ, जो कि बच्चों का साहित्य है, ठीक है, बच्चों को समझ में आता है, उसको खिलाने के लिए यूज किया जाता है कि बच्चा ले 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 ले, ये लेगा ये लेगा मेरा बच्चा, तो है उस तरह से। तो यहाँ पर क्या है, छुआ लोगों का साहित्य है, यहाँ पर कवि जी उसको गाने का कोशिश कर, मतलब यहाँ पर हम समझाने का कोशिश करेंगे, आप समझिएगा कि कहते हैं कवि जी गा रहे हैं कि देखिए क्या है, डीडी नूनू, नूनू का मतलब अरे नूनू बच्चा, बच्चे को खिला रहे हैं। डीडी का मतलब है कि अरे डाड़ा, डाड़ा मतलब क्या होता है, खड़ा हो जाना। तो यहाँ पर बच्चे को कह रहा है D D D D D D, खड़े हो जाओ बच्चे, खड़े हो जाओ, पापा खाओ, बच्चे खड़े हो जाओ और पापा खाओ, रोटी भात चावल ये सब खाओ। डीडी नुनू पापा खाओ, पापा खाओ। डीडी नुनू तीती डाके, अरे डीडी नुनू खड़ा हो जाओ नुनू, तीती मतलब मुर्गी, तीती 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 हम लोग बोलते हैं घर में, ठीक है, मुर्गी वगैरह तुम लोग को डाक रहा है, बुला रहा है नुनू, खड़ा हो जाओ। डूडू बाजे डूरा नाचे, डूडू मतलब कि जो गाना बजाना हो रहा है, ठीक है, डूडू बज रहा है। डूरा बकरी वगैरह नाच रहा है। कुकू भकरे, ठीक है, कुकू भकरे का मतलब यहाँ पर है कोई जानवर के से रिलेटेड होगा, वह भौंक रहा है, ठीक है। और पापा मांगे, कुकू भकर भकर के रोटी मांग रहा है। तो यही बोल रहा है कि, कि यहाँ पर कविता यह इस तरह से है कि बच्चों को खिलाया जा रहा है। डीडी नूनू पापा खेबे, खड़ा हो जाओ नूनू, रोटी खाओगे। डू देखो देखो आगे कह रहा है कि मतलब जो डीडी नुनू है खड़ा हो जाओ, रोटी खाओगे। और कुकू मतलब कुत्ता, कुत्ता है वह भूख रहा है, भौंक रहा है, रोटी मांग रहा है। डीडी नुनू रोटी खाओगे, खड़ा हो जाओ नुनू रोटी खाओगे। डुआ कर ले, अगर सोए रहोगे मतलब खड़ा हो जाओ उठ जाओ, सोए रहोगे तो सब खत्म हो जाएगा। फाफू मतलब फाप, फाप मतलब खत्म हो जाएगा, फाफू कुछ नहीं पाओगे, ठीक है, फाफू पेबे कुछ नहीं पाओगे।
तेते लगाई हाबू करबे, हम लोग घर में बोलते हैं चलो हाबूस करने, हाबूस हाबूस नहाने, ठीक है। तो कहता है तेल लगा के नहाओगे, लोलो लोलो लुगा पिंधबे मतलब जो है कपड़ा पहनोगे, चीची टू चीची चीची टूटू पापा खेबे मतलब क्या खाओगे, चीची मतलब मांस रोटी ये सब खाओगे, डूडू डूडू बाजा देखे जेबे मतलब डूडू मतलब बाजा वगैरह देखे जाओगे, डीडी नूनू देखे जेबे, डीडी नूनू मतलब खड़ा हो जाओ देखने जाओगे, बुलू बुलू कर ले जेबे मतलब चलकर पैदल जो है धीरे धीरे जाओगे, बाजा देखने जाओगे धीरे धीरे पैदल जो है, पापा हम लोग बोलते हैं पापा चलो बच्चे, ठीक है, तो उस तरह से चलोगे, तो वही है। आ डुआ कर ले फकवैबे, डुआ मतलब अभी हमने बताया था कि डुआ का मतलब होता है कि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे वर्ड्स जो अगर सोए रहोगे, ठीक है, बहुत सारे वर्ड्स हैं जिसको कि आपको याद रखना है, थोड़ा सा मतलब उतना याद नहीं रखना है इसको। डुआ मतलब सोए रहोगे, और डूडू मतलब बाजा बजना बज रहा है, ठीक है, डीडी मतलब खड़ा होना, डुआ मतलब सोना, याद रहेगा, डुआ मतलब सोना, सोए रहोगे, डूडी डीडी मतलब खड़ा हो जाओ, डूडू मतलब बाजा बज रहा है, कुकू मतलब कुत्ता है, और डुआ ये सब तो समझ गए। तेते तेल लगाओगे, हाबू मतलब नहाना, तो याद रखिएगा। चीची मतलब मांस वगैरह को बोल रहा है, छीची चीची, जैसे बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं ना जो बच्चों को सिखाया जाता है, मम पानी है ना, हाबू नहाना, ये सब। तो कहता है कि अगर सोए रहोगे, डुआ कर ले फकवैबे मतलब अगर तुम देखने जाओगे कहाँ बज रहा है वगैरह, अगर सोए रहोगे तो कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें, फक फकवार जब फकवाए रह जाओगे। डीडी नुनू रोटी खाओगे, खड़ा हो जाओ नुनू रोटी खाओगे। तो यह था हमारा खोरठा खाटे कोरठा सॉरी खोरठा काठे पइदेक खँडी पूरा हम लोगों ने देखा। अब इसके हम एमसीक्यू लेकर के आएंगे, और एमसीक्यू जो है, और जब हम लोग फुल लेंथ टेस्ट करेंगे, सिलेबस को कंप्लीट करके जब फुल लेंथ टेस्ट करेंगे, और जब सिलेबस को कंप्लीट करके जब फुल लेंथ टेस्ट करेंगे तो वहाँ तो सब कुछ क्लियर होगा। तो आपको क्या करना है, धीरे धीरे करके अपने सारे सिलेबस को कवर करना है, एक बार दो बार इसे सुनना है और उसके बाद इसे रिवीजन भी करना है और सारे वर्ड्स को भी याद रखना है। और एमसीक्यू जब लगाएंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आप लोग बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिए। अब एक कविता संग्रह बचा है damudarek korai, उसे खत्म करके ये पूरा कविता संग्रह खत्म हो जाएगा और 3 से 4 दिन में नाटक संग्रह हम खत्म कर देंगे, ठीक है। एक एक दिन में, दो दो दिन में एक एक नाटक नाटक खत्म होगा। साहित्य की अन्य विधाएं थोड़ा सा लंबा है, उसमें जीवनी वगैरह देखना है अलग अलग लोगों का, तो उसे करेंगे। तो सब कुछ करेंगे। आप बहुत ध्यान से यहाँ पर हमारे साथ बने रहिए। हम और सब्जेक्ट का भी देखिए, जो क्राउन का ऑब्जेक्टिव, जो सब्जेक्टिव है वह हम लोग लेकर के आ रहे हैं, वह सुनिए बहुत अच्छे से, मैं वहाँ पर आपको करा रहा हूँ, उसको सुनिएगा, आपको पूरा याद हो जाएगा। उसका ऑब्जेक्टिव भी लाएंगे। झारखंड जीके को उसी तरह से, जिस तरह से क्राउन आ रहा है उसी तरह से झारखंड जीके भी अब लेकर के आएंगे, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। तो उस तरह से अगर पढ़ेंगे तो हमें बहुत अच्छे से सब कुछ याद रहेगा। तो झारखंड जीके 40 नंबर का, इधर साइंस भी लेकर के आएंगे जो 50 नंबर का हो गया, और इधर खोरठा चल रहा है, मैथ्स आप लोग कीजिए, हम लोग हम भी उसमें मदद करेंगे, आर एस अग्रवाल को लेकर के आएंगे तो 20, और कंप्यूटर हो ही रहा है, कंप्यूटर के एमसीक्यू अभी डाल देंगे। तो सब कुछ हो रहा है यहाँ पर, आप लोगों को केवल पढ़ना है, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। हम लोग मिलते हैं किसी अगले अच्छे से वीडियो में। देखिए वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए, मैं पहले भी कह चुका हूँ, झारखंड का नंबर 1 चैनल अभी इसे बनाइए।
आप लोगों के सपोर्ट के ऊपर है। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं झार आपका परिवार जो है परीक्षा हॉल 247 वह झारखंड का नंबर 1 चैनल बनेगा। और अगर आपको लगता है कि इस चैनल में कुछ बात है, यहाँ पर कुछ, कुछ अलग हम लोगों को मिलेगा, ठीक है, तो आप हमें सपोर्ट करें, हमें पहुंचाएं उस लेवल तक, क्योंकि सब कुछ आपके ऊपर है। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।